हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज हम लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए reasoning set, जिस जिसे आप analogy का टाइप बोल सकते हैं, similar set बोल सकते हैं, set of numbers बोल सकते हैं या number set बोल सकते हैं, उससे आए हुए क्वेश्चन करेंगे लेटेस्ट जो अभी एग्जाम में पूछे गए थे। इस टॉपिक पे मैं काफ़ी सारे आपको वीडियोस दे चुका हूँ, काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड किए हुए हैं, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाके देखें तो काफ़ी सारे, लगभग आपकी सिक्स से सेवन वीडियो इस पे होंगे। एमटीएस में पूछे गए, आपके सीजीएल में पूछे गए, सीएचएसएल में पूछे गए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में पूछे गए, स्टेनोग्राफर में पूछे गए, काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने आपको दिए हुए हैं। तो आज जो क्वेश्चन कर रहे हैं ये भी अभी लेटेस्ट जो अभी लास्ट एग्जाम SSC का हुआ था लेटेस्ट, उससे मैंने लिए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से इन क्वेश्चन को करते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई संख्याएं आपस में उसी तरह से संबंधित हैं जिस प्रकार दिए गए समुच्चय की संख्याएं आपस में संबंधित है। यानी कि आपको यहाँ पे पैटर्न ढूंढना होता है जो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया, ठीक है। क्वेश्चन में वही पैटर्न आपको, उसी पैटर्न में आपको ऑप्शन ढूंढना होता है, ठीक है। तो इसमें आप किस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइम नंबर का लॉजिक हो सकता है, स्क्वायर क्यूब का लॉजिक हो सकता है, आपका मल्टीप्लाई का लॉजिक हो सकता है, डिवीजन का हो सकता है, या आप देख सकते हैं गैप हो सकता है, या फिक्स नंबर कुछ ऐड किया हो सकता है। तो ये काफ़ी सारे लॉजिक होते हैं। आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लॉजिक भी क्लियर होते रहेंगे, ठीक है। तो काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने प्रोवाइड भी किए हैं और ये जो टॉपिक है इस टॉपिक से आपसे एक से या दो क्वेश्चन आपका पूछा जाता है एग्जाम में, और अच्छा टॉपिक है जो अभी ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे किस तरीके से आपको क्वेश्चन करना है। पहले खुद से सॉल्व जरूर करें, खुद से लॉजिक जरूर सोचें, फिर देखें। अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि अगर आपको 12, 14, 56 चाहिए, अगर आपको 56 चाहिए तो आपको हमेशा ख्याल रखना है कि कहीं ना कहीं टेबल के बारे में आप जरूर सोचें। आप ये सोचें सोचें कि 56 कैसे आएगा। आपके पास नंबर 12 और 14 हैं, 12 14 को मल्टीप्लाई करोगे आपस में तो आपको 56 नहीं मिलेगा। तो इसी तरीके से आपको सोचना है, स्क्वायर करके, क्यूब करके, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे क्यूब नहीं सोचोगे, यहाँ पे स्क्वायर सोचोगे, सोच सकते हो। अगर आप 12 और 14 का स्क्वायर सोचते हो और आपस में प्लस करते हो तो आपको 56 नहीं मिलेगा, माइनस करोगे तो तब भी आपको 56 नहीं मिलेगा। फिर आपको सोचना है दूसरा। अब यहाँ पे आप क्या सोच सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया 56 देखते ही आपको ये सोचना है कि 56 के फैक्टर क्या-क्या होते हैं। आप देखेंगे कि 56 के फैक्टर क्या हो सकते हैं। मैं ये बोल सकता हूँ चौदह चक्को छप्पन बोल सकता हूँ, मैं ये भी बोल सकता हूँ आठ सत्ते छप्पन होता है। तो इस तरीके के फैक्टर आपको सोचने हैं। अब देखो जैसे ही मैंने ये पहला फैक्टर सोचा चौदह चक्को छप्पन, तो आप देखो इसमें से इस फैक्टर में से चौदह तो मेरे पास ऑलरेडी है, आप देख सकते हो चौदह मेरे पास ऑलरेडी। अब मुझे चार की ज़रूरत है, तो यही मेरा, यहीं से मेरा माइंड प्रोसेस होना चाहिए, यहीं से सोचना मुझे है कि उसके फैक्टर क्या हैं और फैक्टर के आसपास मुझे नंबर दिए गए हैं। तो अब देखो बारह बारह इंटू फोर्टीन करूँ, मुझे फिफ्टी सिक्स चाहिए। तो आप देखो चौदह तो मेरे पास है ही ऑलरेडी, तो मुझे क्या चाहिए, डिवाइड करना पड़ेगा चार के लिए। तो मैं यहाँ पे किससे डिवाइड करूँगा, तीन से डिवाइड करूँगा। तो यहाँ पे लॉजिक आपका क्या बन गया, अगर आप पहले दो नंबरों को, पहले दो नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करते हो और उसे तीन से डिवाइड करते हो तो आपको क्या मिलता है, थर्ड नंबर मिलता है। इस तरीके का आप, इस तरीके से आपको सोचना है, आपको देखना है कि ये आपके जो सबसे बड़ा नंबर है उसके फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं, उस तरीके से लॉजिक सोचना है। और नंबर आपके पास बारह और चौदह है, इसी नंबर से आपको ये नंबर लाने हैं। तो इस तरीके से आप सोच सकते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तीन चक्को बारह हो जाएगा और यहाँ से चौदह चक्को छप्पन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका पैटर्न बन गया। अब इस पैटर्न में आपको ऑप्शन में ढूंढना है, अगर आपको ऑप्शन मिलता है तो वो आपका आंसर है, नहीं मिलता है तो फिर आपको दूसरा पैटर्न सोचना होगा। तो यहाँ पे अगर आप पहले ऑप्शन में इसे लगाएंगे तो आपको पता है कि हमने क्या करना है, तीन से डिवाइड करना है। अगर आप यहाँ पे इसे तीन से डिवाइड करते तो तीन अट्ठा चौबीस और सोलह इंटू आठ आपका दो सौ चौदह नहीं होता, तो ये आपका ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट ऑप्शन को आप चेक करते हो तो आपको पता है सोलह इंटू अठारह हमें करना है, इसे आप मल्टीप्लाई नहीं करना है क्योंकि पहले ही आपको तीन से डिवाइड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप तीन से डिवाइड करते हो तो आप देखोगे ये आपका कितना हो जाएगा, तीन छः अट्ठारह और सोलह इंटू सिक्स कितना होता है, नाइन्टी सिक्स होता है। तो आप देख सकते हैं सेम पैटर्न से आपका आंसर क्या आ गया, सेकेंड ऑप्शन आ गया। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको लॉजिक सोचना है। अब आप थर्ड ऑप्शन में लगा सकते हैं, यहाँ पे तीन से डिवाइड करेंगे तो ये तीन से डिवाइड ही नहीं होगा, ठीक है। यहाँ फोर्थ ऑप्शन को तीन से डिवाइड करेंगे इन दोनों को आपस में, ये भी नहीं होगा, तो ये दोनों थर्ड और फोर्थ आपके नहीं होंगे, सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी क्वेश्चन के दो लॉजिक हो सकते हैं। यहाँ पे मैं जो भी लॉजिक और क्वेश्चन आपके लिए ले, लेके आता हूँ, ये आपके SSC के ऑफिशियल क्वेश्चन और उसका जो आंसर होता है वो ऑफिशियल होता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होगा कि किसी क्वेश्चन के दो लॉजिक आते हैं तो वहाँ पे उस केस में क्या होता है, मैंने पहले भी बताया है, अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ, SSC उस क्वेश्चन को डिलीट करता है या उसके सभी को मार्क्स देता है। और किस पैटर्न में आपको पैटर्न सोचना है वो भी मैं इससे पहले आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन को पहले खुद से जरूर करें, हो सकता है आप मुझसे बेटर लॉजिक सोचें, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि मेरा सॉल्यूशन आपके लिए अच्छा नहीं है, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि आपका कंटेंट बेकार है या क्वेश्चन रेलिवेंट नहीं है। मैं आपको क्वेश्चन रेलिवेंट ही दूंगा जो एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, अब यहाँ पे देखो इलेवन है, तेरह है, सत्रह है, तो आपका नंबर को देख के ही आप समझ में आ जाना चाहिए ये सारे जो हैं ये आपके क्या हैं, ये आपके प्राइम नंबर है, ठीक है। नंबर देख के आपको समझ में आ जाना है ये सारे प्राइम नंबर है। तो अब आप ऑप्शन देखें कि ऐसा कोई ऑप्शन है जिसमें सारे प्राइम नंबर है, अगर हो तो वही आपका आंसर है, अगर नहीं हो तो फिर आप दूसरे तरीके से सोचेंगे या दूसरा लॉजिक सोचेंगे। पहले में देखो इसमें तो 25 और 9 प्राइम नंबर नहीं है, ये नहीं हो सकता। नेक्स्ट में देखोगे 33 आपका प्राइम नंबर नहीं है, ये नहीं हो सकता, ठीक है। आप देखो ये तीन से डिवाइड होता है। उसके बाद आप देखो थर्ड ऑप्शन देखो 41, 43, 53, ये आपके सारे प्राइम नंबर है, तो ये आपका आंसर हो सकता है। नेक्स्ट में आप देखोगे आपका छः तीन नौ, तो ये आपका प्राइम नंबर नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये भी आपका नहीं होगा। तो एक ही ऑप्शन ऐसा आ रहा है जिसमें आपका प्राइम नंबर है, वो आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन जो है आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सभी में एक ही चीज़ कहा गया है। अब देखें इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे। आपके पास फाइव है, ट्वेंटी सेवन है, एट है, तो मैंने आपको बताया है कि आप ये देख सकते हैं कि आप यहाँ से फर्स्ट सेकंड नंबर से थर्ड नंबर कैसे लाएं, या आप ये बोल सकते हैं कि पहले और लास्ट नंबर से आप बीच वाला नंबर कैसे लाएं। तो ये सारे आपके तरीके होते हैं, आप किस तरीके से इनको कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो आपको स्क्वायर क्यूब के बारे में हमेशा देखना है, आपको स्क्वायर क्यूब हमेशा दिखेगा। अब आप देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन जो है क्यूब है। अगर आप देखो किसका क्यूब है, तीन का क्यूब है। मैं यहाँ पे ये लॉजिक बोल सकता हूँ कि अगर मैं फाइव फाइव प्लस, ठीक है, इसका क्यूब रूट करूं तो मुझे आपका थर्ड नंबर मिल जाएगा, इस तरीके से बोल सकता हूं। या मैं ये भी बोल सकता हूं, जैसे मैंने आपको बताया बीच में बड़ा नंबर है तो आपको ये फर्स्ट और थर्ड नंबर को देखना है, इससे आप सोच सकते हैं बीच वाला नंबर कैसे आएगा। अगर आप देखो थर्ड नंबर में से मैं पहला नंबर घटा घटाता हूँ तो आठ में से माइनस फाइव करूँगा और उसका क्यूब करता हूँ तो मुझे बीच वाला नंबर मिल जा रहा है ट्वेंटी सेवन, ये भी तो बोल सकता हूँ और ये भी बोल सकता हूँ। तो दोनों तरीके से अलग-अलग लोग अपने तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। बात एक ही है, एक ही चीज़ कर रहे हैं, बस तरीका अलग है, घुमा के कर रहे हैं, ठीक है। तो यही हो गया, तो ट्वेंटी सेवन आ गया। तो आपका लॉजिक क्या बना कि अगर आप लास्ट नंबर में से पहला नंबर माइनस करते हैं और उसका एक क्यूब करते हैं तो आपको बीच वाला नंबर मिल रहा है। तो आप देखो यहाँ पे पहली बात तो इसमें आपका बीच में क्यूब है ही नहीं, तो आप इसे भूल जाइए, ठीक है, क्योंकि अभी आप क्यूब से क्वेश्चन सोच रहे हैं। अब देखो सेकेंड ऑप्शन देखोगे, अगर आप फिफ्टीन में से इलेवन माइनस करते हो तो आपको कितना मिलता है, चार, इसका क्यूब करते हो तो आपको बीच वाला नंबर मिल जाता है सिक्सटी फोर। तो आप देख सकते हैं आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। बाकी ऑप्शन भी आप चेक कर सकते हो। आप ऐसे भी बोल सकते हो कि अगर आप इलेवन में सिक्सटी फोर का क्यूब रूट ऐड करें तो आपको क्या मिल जाता है, थर्ड नंबर मिल जाता है फिफ्टीन, ठीक है। दोनों तरीके से आप जाए जैसे जैसे करें, बात एक ही है। तो आपका आंसर क्या होगा, सेकेंड ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब 145 है, 5 है, 29 है। आप यहाँ पे देखेंगे, आप देखो अगर आप सेकेंड और थर्ड नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करते हो तो आपको पहला नंबर मिल रहा है, ठीक है। तो आप देखो फाइव इंटू ट्वेंटी नाइन आप करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, पहला नंबर मिल जाएगा, पचनम पैंतालीस और आपका पाँच दूनी दस चार चौदह, ये मिल गया। इसी तरीके से ऑप्शन आपको ढूंढना है, पहला ऑप्शन नहीं होगा। और सेकंड ऑप्शन को अगर आप चेक करते हो, चौदह इंटू सोलह करते हो तो आप देखोगे सोलह चक्को चौंसठ की चार, छः, सोलह एकम सोलह, सोलह और छः बाईस, दो सौ चौबीस मिल गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। या आप ऐसे भी बोल सकते हो कि आप पहले से थर्ड में जाओ, अगर आप ये कहो कि 145 को दूसरे नंबर से डिवाइड करते तो हमें थर्ड नंबर मिलता है, ठीक है, बात एक ही है। इसी तरीके से 224 को आप सेकंड नंबर 14 से डिवाइड करते हैं तो 16 मिलता है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि कई लोग ऐसे सोच रहे हैं तो वो भी सही है, क्योंकि बात एक ही है, आपको नंबर लाना है, पैटर्न ढूंढना है, वही पैटर्न आपका ऑप्शन में आना चाहिए, ठीक है। किस तरीके से आप देख सकते हैं, प्राइम नंबर, स्क्वायर, क्यूब, ठीक है, इस फॉर्मेट में आप जा सकते हैं, इस पैटर्न में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, यहाँ पे देखें क्या होगा। अब आप देखो इलेवन चार एक सौ सैंतीस है, बड़ा नंबर है, ठीक है, यहाँ आपके छोटे नंबर है और एक सौ सैंतीस बड़ा है। तो मैंने बताया है कि बड़े नंबर पे आप कैसे जाओगे, या तो मल्टीप्लाई करके जाओगे, ठीक है, या आप क्या करोगे, स्क्वायर करके जा सकते हो। तो स्क्वायर वाला अगर आप लॉजिक देखते हो, अगर आप इलेवन का स्क्वायर करते हो प्लस फोर का स्क्वायर करते हो तो आप देखोगे इलेवन का square one twenty one plus four का स्क्वायर सोलह, तो आपको क्या मिल जाएगा, वन थर्टी सेवन मिल जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही आपको ऑप्शन में करना है। अगर आप पहला ऑप्शन करते हो, ये काफ़ी बार, ये ऑप्शन तो काफ़ी बार रिपीट होता है और काफ़ी बार ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है, ये पैटर्न रिपीट हुआ है। तो आप देखो नाइन का स्क्वायर करोगे, एट का स्क्वायर करोगे तो आपको देखो नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो आपको क्या मिल जाएगा, चार एक पाँच आठ छः चौदह, वन फोर्टी फाइव, ठीक है। तो वन फोर्टी फाइव मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये जो क्वेश्चन मैंने लिए हैं ये आपका SSC जीडी में पूछे गए हैं, तो आप देख सकते हैं इस तरीके का क्वेश्चन है। सीजीएल में भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कई कई शिफ्ट में ऐसा होगा एक क्वेश्चन इसका पूछा जाएगा और एक क्वेश्चन मिसिंग नंबर का पूछा जाएगा, या ऐसा हो सकता है इसकी जगह पर मिसिंग नंबर का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, या मिसिंग नंबर का पूछा जाएगा या ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पे 15 है, 11 है। अब देखो यहाँ पे आप ये सोच सकते हो, आपको बीच में नंबर चाहिए तो आप क्या सोच सकते हो, स्क्वायर करके जा सकते हो। आप ये बोल सकते हो 15 का स्क्वायर 225 और आपका 11 का स्क्वायर 121, तो आप देखोगे 5 में से एक चार जीरो एक सौ चार मिल गया, बीच में नंबर मिल गया। अब इसी तरह आप ऑप्शन चेक करोगे, पहला ऑप्शन चेक करोगे तो आप देखोगे 17 का स्क्वायर 289 होता है, 289 में से 11 का स्क्वायर घटाओगे तो बीच वाला नंबर नहीं मिलेगा। इसी तरीके से आप सेकंड ऑप्शन चेक करोगे, 18 का स्क्वायर 324, 324 आपको यूनिट डिजिट देखनी है और 16 का स्क्वायर 256 तो यहाँ भी नहीं आएगा बीच वाला। इस तरीके से थर्ड ऑप्शन में भी नहीं आ रहा है, ना ही फोर्थ ऑप्शन में आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस लॉजिक से आपको नहीं मिल रहा है, ये पैटर्न से आपको नहीं मिल रहा है, तो आपको दूसरा पैटर्न सोचना है। दूसरा आप क्या सोच सकते हो, जैसे मैंने बताया अगर आपको 104 चाहिए, आपके पास 11 और 15 है, तो आप क्या कर सकते हो, 11 15 से ही आपको लाना है। आप ये देख सकते हो कि मैं 11 और 15 को ऐड करके देखता हूँ, ठीक है। 11 और 15 को मैंने यहाँ पे फिफ्टीन और इलेवन को ऐड किया तो मेरे पास कितना आया, आप देखोगे पाँच एक छः छब्बीस आ गया। अब मुझे तो एक सौ चार चाहिए, तो यानी कि अगर मैं इसे चार से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो चार छः चौबीस की चार और आपका दो, चार दूनी आठ और दो दस, एक सौ चार इस पैटर्न से मिल गया। तो ये पैटर्न यहाँ पे आ गया, तो यही पैटर्न मैं यहाँ लगा लूँगा। तो आप देखो हमारा स्टेप क्या है, पहले मैंने फर्स्ट और थर्ड नंबर को ऐड करना है, सेवनटीन प्लस इलेवन को ऐड करेंगे तो सात एक आठ और एक एक दो अट्ठाईस। नेक्स्ट क्या है, चार से मल्टीप्लाई करना है, तो चार यहाँ पे फिक्स नंबर है, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार अट्ठा बत्तीस, दो तीन चार दूनी आठ, आठ और तीन इलेवन। आप देखो बीच में एक सौ बारह था वो आ गया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब नेक्स्ट देखो तेरह है, बीच में दो सौ चौबीस है, पंद्रह है, तो बीच में आपका क्या है, बड़ा नंबर है, तो किस तरीके से आप ला सकते हैं, आप सोचें यहाँ पे क्या आप पैटर्न लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ क्या पैटर्न आपका लगेगा। देखो तेरह है, पंद्रह है, अभी आपने देखा होगा इससे पहले जब हमने क्वेश्चन किया था, ये जो पैटर्न इसमें मैं बता रहा हूँ ना, ये बहुत बार पूछा गया और बहुत बार मैं ही आपको बता चुका हूँ जो पैटर्न यहाँ पे यूज हो रहा है। आप देखो दो सौ चौबीस, अभी इससे पहले हमने एक क्वेश्चन में दो सौ चौबीस आया था, किस तरीके से आया था आप देखो यहाँ पे आप देखोगे थर्ड क्वेश्चन में आप देखो दो सौ चौबीस कैसे आया, चौदह और सोलह का आपका क्या है मल्टीप्लाई करके, ठीक है, चौदह इंटू सोलह करते हैं तो दो सौ चौबीस आता है। अब आप यहाँ पे देखो क्वेश्चन में हमें दो सौ चौबीस चाहिए, लेकिन चौदह और सोलह नहीं है, तो चौदह और सोलह किससे आएगा, इन दो नंबरों से ला सकते हैं आप। कैसे लाएंगे, आपने तेरह में एक जोड़ा और इंटू पंद्रह में एक जोड़ा, ठीक है, तो आपके पास क्या आ जाएगा, तो चौदह इंटू सोलह आप करेंगे तो दो सौ चौबीस आ जाएगा। तो इसलिए मैंने आपका आपसे कहा है कि कहीं ना कहीं आपके फैक्टर का इस्तेमाल ज़्यादा होगा। क्वेश्चन में आपने देखना है कि कहीं ना कहीं फैक्टर निकालो, तो उस फैक्टर जो होनी चाहिए, जो क्वेश्चन आपको दिया गया उसमें जो नंबर दिए हैं उसके आसपास होने चाहिए। इस तरीके से आप वहाँ पे सोच सकते हो। बाकी आप प्रैक्टिस करोगे, अगर आपको ये पैटर्न इतनी बार मैंने बता दिया, आप इस पैटर्न को भी नोट कर सकते हो। यहाँ पे हमने इसमें एक जोड़ा, इसमें एक जोड़ा, इस तरीके से आ गया। आप तेरह और पंद्रह को मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हो। किस तरीके से करोगे, अगर आपने तेरह और पंद्रह को मल्टीप्लाई किया तो आपके पास कितना आएगा, नंबर के नज़दीक पहुँचना है। तो आप कहेंगे कि अगर आप तेरह और पंद्रह को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास कितना आ गया, वन नाइन्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब देखो वन नाइन्टी फाइव तो नहीं चाहिए आपको, तो चाहिए चौबीस। तो यहाँ पे आपको कितना ऐड करना पड़ेगा, आप देखोगे अगर यहाँ पे चौबीस ये हो गया पाँच, चौबीस और पाँच कितना होता है, उनतीस ऐड करना पड़ेगा। तो उनतीस ऐड करना पड़ेगा तभी आपके पास क्या आएगा, चार दस दो बारह, दो सौ चौबीस आएगा। तो अब फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि उनतीस कहाँ से आया, तो उनतीस कहाँ से आया, अगर आप देखें तेरह और पंद्रह को ऐड करते तो अट्ठाईस आता है, अट्ठाईस में एक ऐड करते हैं तो उनतीस आता है। इस तरीके से आप सोच सकते हो, ये थोड़ा सा लंबा हो सकता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये लॉजिक आपका बार बार रिपीट होता है, इसलिए अगर आपने प्रैक्टिस की तो ये लॉजिक आपके दिमाग में आना चाहिए। तो इसी तरीके से ऑप्शन में आपको ढूंढना है, तो ऑप्शन में आप ढूंढेंगे तो अगर आप देखो तेईस इंटू सत्रह करते हैं, एक एक दोनों में एक यहाँ ऐड करना है एक यहाँ, तेईस इंटू सत्रह करते हैं तो यूनिट डिजिट आपको जीरो नहीं मिलेगी, ठीक है, समझ गए किस तरीके से आपको करना है, यूनिट डिजिट आपको ऐसे ही देखनी है।
उसके बाद आप देखो उन्नीस और पंद्रह में बीस होगा और यहाँ सोलह हो जाएगा, फिर भी आपको यूनिट डिजिट चार नहीं मिलेगी, तो इसका मतलब ये भी आपका नहीं होगा। उसके बाद नेक्स्ट में आप करेंगे, नेक्स्ट में आप देखेंगे नौ और बारह, तो ये तो बारह नंबर एक सौ आठ होता है, अगर इसमें एक ऐड करोगे तो आपको एक सौ आठ नहीं मिलेगा। पैटर्न जो होना चाहिए यही पैटर्न होना चाहिए। अब नेक्स्ट में आप देखते हो ये नंबर बचा, तो यहाँ पे आप देखो सत्रह में एक जोड़ा अट्ठारह इंटू इक्कीस में एक जोड़ा आपका बाईस, ठीक है। तो अब आप देखो सत्रह इंटू बाईस आप करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, सत्रह दूनी यहाँ पे कितना हो गया, सॉरी अट्ठारह इंटू बाईस हो जाएगा ये, क्योंकि एक ऐड करना है, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस छः तीन अट्ठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और तीन उनचालीस, थ्री नाइन्टी सिक्स आ गया। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। समझ में आ गया। अब जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है कि एक जोड़ना है तो फिर आपको क्या करना है, नंबर के नज़दीक जाना है। नंबर के नज़दीक आपके पास नंबर सत्रह और इक्कीस है, कैसे जा सकते हैं, बड़ा नंबर है तो मल्टीप्लाई करके जा सकते हैं, स्क्वायर करके जा सकते हैं। यहाँ पे आप स्क्वायर करोगे तो आपको थ्री नाइन्टी सिक्स नहीं मिलेगा क्योंकि स्क्वायर करके आपका ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे, जैसे हमने यहाँ यहाँ स्टेप किया तो यही स्टेप करके देख लेते हैं, अगर इससे आ जाता है तो। पहले हमने क्या किया, सत्रह और इक्कीस को मल्टीप्लाई किया तो आपके पास सत्रह और इक्कीस को मल्टीप्लाई करने में आपके पास क्या कितना आ जाएगा, थ्री फिफ्टी सेवन आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में क्या किया, इन दोनों को हमने ऐड किया, प्लस वन एक्स्ट्रा किया है, तो सत्रह प्लस इक्कीस अगर आप करते हैं तो आपके पास कितना आ जाएगा, थर्टी एट आ जाएगा। थर्टी एट में एक ज़्यादा हमने जोड़ना है, यहाँ पे हमने अट्ठाईस में एक ज़्यादा जोड़ा था उनतीस, तो यहाँ पे थर्टी नाइन जोड़ेंगे। तो आप देखो यहाँ पे नौ और एक दस सोलह छः एक पाँच तीन आठ एक नौ तीन सौ छियानबे, तो इस तरीके से भी आ गया। ये थोड़ा स्टेप आपका लंबा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आपको ज़्यादा सोचना पड़ेगा, लेकिन ये स्टेप आपका पैटर्न बार बार रिपीट होता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको इस पैटर्न को ज़रूर ध्यान में रखना है, ठीक है। ये आपको दिखेगा भी। अब आप देख सकते हैं ये आपके एक ही एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है और ये दो सौ चौबीस को आप नोट कर सकते हैं कि किस तरीके से इससे पहले भी आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, अब यहाँ पे देखो आपको पंद्रह दिया है, फोर्टी एट दिया है, नाइन्टी एट दिया है, तो किस तरीके से यहाँ पे आप सोचेंगे, ठीक है। आप बताएं, आप ये सोच सकते हैं। आप देखो दोनों आसपास के नंबर है, अगर पंद्रह और अड़तालीस को आप ऐड करके जाते हो तो इस तरीके से भी जा सकते हो, लेकिन ये स्टेप मैंने आपको बताया है कि आप पहले नंबर से दूसरे में जा सकते हो, दूसरे से तीसरे में, एक पैटर्न के तौर पर जा सकते हो। अगर मेरे को पंद्रह से अड़तालीस में जाना है तो मैं कैसे जा सकता हूँ, मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, आप देखें, मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ, अगर मैं फिफ्टीन को थ्री से मल्टीप्लाई करूँ, पंद्रह तिया पैंतालीस, और इसमें तीन ऐड कर दूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, फोर्टी एट मिल जाएगा, ठीक है। सेकेंड नंबर मिल गया। अब सेकेंड नंबर से मुझे इस पे जाना है तो मुझे पता है अड़तालीस दूनी छियानबे होता है, और इसमें मैं दो ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, अट्ठानबे मिल जाएगा। सिंपल सा है और सिंपल सा मल्टीप्लाई है, इसमें ऐसा कुछ सोचना भी नहीं है, ये दिख भी रहा है। अब ऐसे ही आप ऑप्शन में देखेंगे, अगर आप यहाँ पे चौबीस, चौबीस को आप तीन से मल्टीप्लाई करते तो कितना हो जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तिया आपका कितना हो जाता है अड़तालीस, और चौबीस यहाँ पे सेवेंटी टू आ जाएगा। सेवेंटी टू में अगर आप तीन ऐड करना है, स्टेप आपका सेम होना चाहिए, तो सेवेंटी फोर नहीं मिलेगा, ठीक है, समझ में आ गया। इसी तरीके से आप दूसरे ऑप्शन में करेंगे, दूसरे, दूसरे ऑप्शन में आप करते हैं तो अट्ठारह तिया कितना होता है छत्तीस, अट्ठारह तिया आपका चौवन हो जाता है। चौवन में तीन ऐड करेंगे तो आपको फिफ्टी एट नहीं मिलता है। तो अब आप ये ऑप्शन भी नहीं हुआ। नेक्स्ट ऑप्शन आप देखते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन आपका कितना है, इक्कीस छियासठ है। तो यहाँ पे आप करके देखेंगे, सेम स्टेप करना है। इक्कीस को तीन से मल्टीप्लाई किया तो आप देखेंगे तीन कम तीन, तीन दूनी छः, सिक्सटी थ्री आता है। सिक्सटी थ्री में आप तीन ऐड करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, सिक्सटी सिक्स मिल गया। तो सेकेंड नंबर मिल गया सेम पैटर्न में। इसके बाद हमें दो से मल्टीप्लाई करना है तो आप देखो छियासठ को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ बत्तीस आएगा और फिर हमने दो ऐड करना है तो आपके पास कितना आ जाएगा, वन थर्टी फोर। तो सेम पैटर्न में आपका आ गया है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को? तो यही आपको करना है। और ये पैटर्न तो काफ़ी बार रिपीट होता है, पहले पहले नंबर को किसी से मल्टीप्लाई करें, फिर उसमें कुछ ऐड करें, फिर या माइनस करें। अभी देखो हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं तो ऐसा भी हो सकता है पहले में ऐड करें दूसरे में माइनस करें। तो ये आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन करना है और इतने सारे क्वेश्चन मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं, भले ही आप सॉल्यूशन को ना फॉलो करें लेकिन क्वेश्चन आप जरूर ले लें, क्योंकि कंटेंट जो है वो रेलिवेंट है। जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए वही मैंने क्वेश्चन आपको दिए हैं, तो आप क्वेश्चन जरूर ले सकते हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर कर सकते हैं। क्वेश्चन नोट करें, क्वेश्चन देखें और सॉल्यूशन अपने मन से करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखो अब बारह है, वन सिक्सटी एट है, सेवन है। तो अब यहाँ पे आप कैसे करोगे, सबसे पहला स्टेप आपका क्या होता है, मैंने आपको पहले ही बताया कि आप ये बोल सकते हैं कि बारह का स्क्वायर करें वन फोर्टी फोर आता है, फिर सेवन का स्क्वायर करें, अगर आपको बीच वाला नंबर चाहिए बड़ा तो स्क्वायर से जा सकते हो, नहीं तो फिर मल्टीप्लाई से। अगर आप बारह का स्क्वायर करते हैं और सेवन का स्क्वायर करके ऐड करते हैं तो आपको वन सिक्सटी एट नहीं मिलेगा। दूसरा आपका कैसे जा सकते हैं, मल्टीप्लाई से, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे। अगर आप देखो इन दो नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, इन्हीं दो को क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बीच में बड़ा नंबर है, तो हमारा टारगेट ये है कि ये जो छोटे नंबर हैं इससे बड़े नंबर पर पहुँचे हम, ठीक है। तो आप देखो बारह इंटू सात को मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास कितना आएगा, बारह सत्ते चौरासी। अब हम देखोगे चौरासी का अगर आप डबल करते तो सीधे आपको वन सिक्सटी एट मिलेगा, दो चक्को आठ, दो अट्ठे सोलह। तो ये पैटर्न आसान सा है। तो यही आप ऑप्शन में देखेंगे, सत्रह इंटू इलेवन करेंगे तो उसका फिर डबल करेंगे तो आपको वन फोर्टी फाइव नहीं मिलने वाला है। अब देखो चौदह और सोलह, ठीक है, एक ही चीज़ यहाँ पे दो बार आ गई है। देखो चौदह और सोलह का मल्टीप्लाई तो आप सभी को पता होगा, अभी हम दो दो बार कर चुके हैं। चौदह और सोलह का मल्टीप्लाई दो सौ चौबीस होता है, ठीक है, अभी हमने किया है। दो सौ चौबीस का अगर आप डबल करते हैं तो आप देखोगे दो चक्को आठ, दो दूनी चार, दो दो दूनी चार, चार सौ चालीस आ गया, बीच वाला नंबर आ गया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। पैटर्न आप देख सकते हो दोनों में आपका सेम फॉलो हो रहा है, और भी ऑप्शन आप देख सकते हो कहीं सेम कहीं और तो नहीं हो रहा है। अगर आप देखो पंद्रह और बारह को आप मल्टीप्लाई करके देखोगे तो पंद्रह और बारह आपका कितना होता है, पंद्रह और बारह आपका मल्टीप्लाई करके एक सौ अस्सी हो जाता है। फिर हमें डबल भी करना है, स्टेप आपका सेम होना चाहिए, तो ये आपका होगा नहीं। इसी तरीके से आप देखोगे अट्ठारह और दस का करोगे एक सौ अस्सी होता है, फिर डबल करोगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा, जबकि बीच में दो सौ चालीस है, तो ये भी आपका नहीं होगा, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट देखें, क्वेश्चन को खुद से ज़रूर करना क्योंकि हो सकता है कहीं पर आप अच्छा लॉजिक सोचें, ठीक है। इजी मुझसे सोच सकते हैं क्योंकि मैं अभी आपको क्वेश्चन सीधे कलेक्ट करके आपको सॉल्यूशन बता रहा हूँ। तो आप खुद से करेंगे तो दस लोग होंगे तो दस दिमाग से करेंगे, सबका दिमाग अलग अलग चलेगा, तो हो सकता है किसी क्वेश्चन का आसान भी आप सोच सकते हैं। तो पहले खुद से ज़रूर ट्राई करें, इससे आपका ही भला होगा, आपकी ही प्रैक्टिस बनेगी। तो अब आप यहाँ पे देखें सेवन एट्टीन सेवेंटी फाइव है, तो यहाँ पे आप देखें किस तरीके से आप जाएंगे, ठीक है। मैंने आपको बताया है कि सेवन एट्टीन सेवेंटी फाइव में आप कैसे जा सकते हैं। अगर आपको पिछहत्तर चाहिए, अब आप देखो पिछहत्तर चाहिए तो आपको पता है कि पिछहत्तर पच्चीस तिया पिछहत्तर होता है, पच्चीस तिया पिछहत्तर होता है। मैंने आपको शुरुआत वाले क्वेश्चन में भी बताया था, आप मल्टीप्लाई देख सकते हैं, फैक्टर देख सकते हैं। तो आप देखो पच्चीस तिया पिछहत्तर होता है। अगर आप देखो सात और अट्ठारह को ऐड करते हो, सेवन प्लस एट्टीन को ऐड करते हो तो आपके पास कितना आ रहा है, पच्चीस आ रहा है। इसको आपने तीन से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको थर्ड नंबर मिल गया, सेवेंटी फाइव मिल गया। इसी तरह अब आपको ऑप्शन में ढूंढना है। अब ऑप्शन में आप ढूंढोगे तो आप देखोगे चौदह प्लस चौबीस प्लस पंद्रह करोगे तो आपको पाँच चार नौ हो जाएगा, फिर उसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे नब्बे नहीं मिलेगा। इसी तरह आप तीन और सोलह को करोगे तो यहाँ पे आप देखो तीन और सोलह को अगर आप करते हो उन्नीस, उन्नीस तिया आपको नहीं मिलेगा। पाँच और तेरह, पाँच और तेरह में आप देखोगे पाँच तेरह अट्ठारह, अट्ठारह तिया नहीं मिलेगा। फिर फोर्थ ऑप्शन बचा, यहाँ पे आप इलेवन प्लस सत्रह को करोगे तो आपके पास कितना आएगा, तो यहाँ पे आप देखोगे ये आपके पास सात एक आठ और अट्ठाईस, अट्ठाईस तिया तीन अट्ठा चौबीस, दो तीन दूनी छः दो आठ, एट्टी फोर मिल गया। तो सेम पैटर्न जो आपने क्वेश्चन में पूछा था वही पैटर्न का आपको ऑप्शन भी मिल गया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, इस क्वेश्चन को करें, यहाँ पे 44 है, 70 है, 57 है। तो आप देखो आसपास नंबर है, ठीक है, आसपास नंबर है, और आप अगर आप बीच वाला नंबर पे जाने की कोशिश करते हैं तो आप देखोगे इसका सम करके तो आप बीच वाले नंबर पे नहीं जा सकते। तो आपको देखना है कि इनके बीच में गैप तो नहीं है। कभी-कभी एग्जाम में ऐसा होता है आसान सा क्वेश्चन भी आ जाता है और हम सोचने ज़्यादा लग जाते हैं। कभी-कभी आपका सिंपल सा गैप भी पूछा जा सकता है। ये आप हमेशा ध्यान में रखना कि आपका एक फिक्स गैप यहाँ पे होगा, वही गैप आपका नीचे ऑप्शन में भी होगा। इस तरीके से भी आपका पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो अगर आप 44 से 70 में अगर आपको जाना है तो आप यहाँ पे कितना ऐड करोगे, 44 से अगर 70 में आपको जाना है तो आप कहोगे यहाँ पे 26, ठीक है, छः चार दस, चार दो छः, ट्वेंटी सिक्स ऐड करोगे। अब 70 से आप देखो 57 में अगर आप जा रहे हो तो कितना माइनस कर रहे हो, आप देखोगे 13 माइनस करेंगे। तो आप देखो 26 और 13 में कुछ आपको दिख रहा है, तो आपका लॉजिक क्या बना, जितना भी हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं उसका आधा हम माइनस करके थर्ड नंबर पे जा रहे हैं, ठीक है। सेकेंड नंबर में जो जितना भी हम ऐड करके जा रहे हैं थर्ड नंबर में उसका आधा माइनस हो रहा है। तो ऑप्शन ढूंढे, पहले ऑप्शन में देखो 34 से अगर आपको 68 जाना है तो यहाँ पे आप 34 ऐड करोगे, ठीक है, 34 से 68 जाना है तो 34 ऐड करोगे। अब 34 का आधा माइनस करना है, अब देखो 68 में से 17 माइनस करोगे तो आपको 51 मिलेगा, 8 में से 7 आपको एक और छः में से पाँच मिल गया, पहले ऑप्शन में मिल गया, तो आप कह सकते हैं आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। आप देखो चौंतीस से अड़सठ में गए तो आपने क्या किया, यहाँ पे थर्टी फोर ऐड किया और नेक्स्ट में इसका हाफ माइनस करना है, सेम पैटर्न, हाफ माइनस करेंगे तो यहाँ पे सत्रह आ जाएगा, तो आठ में से सात एक, छः में से एक पाँच, इक्यावन मिल गया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। आप इसे भी चेक कर सकते हैं। आप देखो छियालीस से अस्सी में जाओगे तो यहाँ पे चार पचास, पचास तीस अस्सी, यानी कि चौंतीस ऐड करोगे, ठीक है, चौंतीस ऐड करोगे और चौंतीस का आधा अस्सी में से सत्रह माइनस करोगे सत्तर नहीं मिलेगा। इसी तरह यहाँ तो हम सीधे छप्पन से एक सौ बारह में माइनस ही नहीं कर रहे हैं, प्लस कर रहे हैं, जबकि हमें माइनस करना है इस पैटर्न के हिसाब से जो पैटर्न हमने खोज निकाला है, तो इस पैटर्न से आपका यहाँ पे नहीं आएगा। और सेम आप देखो बत्तीस से पचास में गए, अट्ठारह ऐड किया, अट्ठारह का हाफ माइनस करना है पचास में, यहाँ चार ही माइनस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका जो पैटर्न आपने यहाँ पे ढूंढा है उस पैटर्न से तीनों ऑप्शन में नहीं आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन ही आपका आ रहा है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सभी को समझ में आ गया होगा। तो ये पैटर्न भी आपका काफ़ी बार पूछा जाता है, इस तरीके का पैटर्न, तो आप ज़रूर देखें। यहाँ पे हो सकता है फिक्स गैप भी आपसे पूछा जाए, तो आप काफ़ी सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैंने काफ़ी सारे आपको क्वेश्चन कराए हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, तो आप उन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखें, इसे आप कैसे करेंगे। अब आप देखो सेवन और इलेवन है, तो यहाँ पे अगर आप स्क्वायर करके जाओगे तो आपको तीन सौ आठ नहीं मिलेगा, तो आपके पास दूसरा क्या ऑप्शन है, आप मल्टीप्लाई करके जा सकते हो। अब आप देखो अगर सेवन और इलेवन को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास कितना आता है, सेवेंटी सेवन आता है, जबकि मुझे तो तीन सौ आठ चाहिए, ठीक है। तो तीन सौ आठ के लिए मुझे इसे किसी ना किसी से तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप देखो यहाँ पर मैं इसे चार से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आप देखोगे चार सत्ते अट्ठाईस, आठ और आपके पास दो, सच को अट्ठाईस और दो तीस, तीन सौ आठ आ गया। तो यहाँ पे आपका पैटर्न क्या बना कि पहले और तीसरे नंबर को आपने मल्टीप्लाई किया, फिर चार से मल्टीप्लाई किया तो आपको बीच वाला नंबर मिल गया। तो यही पैटर्न आप देखोगे नौ अट्ठा बहत्तर, बहत्तर को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ साठ नहीं मिलेगा। सोलह छः छियानबे, छियानबे को चार से मल्टीप्लाई करोगे दो सौ उनचालीस नहीं मिलेगा। इसी तरह बारह नंबर एक सौ आठ, एक सौ आठ को अगर आप चार से मल्टीप्लाई नहीं करोगे तो तीन सौ चौबीस नहीं मिलेगा, क्योंकि चार सौ हो जाएगा, ठीक है। तो और यहाँ पे आठ पंचे चालीस, चालीस को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ चौंसठ नहीं मिलेगा, एक सौ साठ मिलेगा। अब देखो इस लॉजिक से तो आपका आ नहीं रहा है, तो अब आपको क्या सोचना है कि ये चार कैसे आया। अब आपका दिमाग यहीं पे लगना चाहिए, क्योंकि ये पैटर्न कई बार आ चुके हैं। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके दिमाग में ये सोच जरूर डेवलप होगी। एग्जाम में कभी-कभी हो सकता है कि आपके दिमाग में एकदम से लॉजिक ना आए, तो आपको वहाँ पे क्या करना चाहिए, कुछ ऐसे क्वेश्चन भी होते हैं जो वहाँ पे स्किप करने लायक होते हैं, या आप उन्हें लास्ट में भी कर सकते हो। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, कॉन्फिडेंस अच्छा है, तो आप उसे ज़रूर करें। नहीं तो अगर आपको कभी-कभी ऐसा होगा, आपने प्रैक्टिस भी की होगी तो एग्जाम में नहीं होगा, नहीं होता, क्योंकि वो प्रेशर ही अलग होता है, तो वहाँ पे आप उसे लास्ट में भी अटैम्प्ट कर सकते हैं अगर आपको ऐसा लगता है तो। तो यहाँ पे आप देखो ये चार कैसे आया। अगर आप सेवन, ये चार सेवन और इलेवन से सोचो, अगर इलेवन में से अगर आप सेवन माइनस करते हो, यानी कि बड़े नंबर से छोटा नंबर माइनस करते हो तो फोर आ जाता है। तो इसी तरह आप देखो नौ अट्ठा बहत्तर करोगे और नौ और आठ का डिफरेंस एक होता है, तो बीच वाला नंबर इससे नहीं आएगा, ये पैटर्न से नहीं आएगा जो हमने सोचा। आप उसके बाद नेक्स्ट में देखोगे सोलह छः छियानबे और इसका डिफरेंस से मल्टीप्लाई करोगे तो दो सौ चालीस नहीं आएगा क्योंकि दस डिफरेंस है, तो सोलह छः छियानबे नौ सौ साठ आना चाहिए था बीच में, वो नहीं है। उसके बाद आप थर्ड ऑप्शन को चेक करोगे, आप देखो बारह इंटू नौ, बारह नम्मा एक सौ आठ होता है। और नेक्स्ट स्टेप क्या है, जो भी बड़ी संख्या है उससे हमने इसमें उसके डिफरेंस से मल्टीप्लाई करना है। तो बारह माइनस नौ का डिफरेंस आपका तीन होता है, तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन अट्ठा चौबीस, तीन एकम तीन, तीन सौ चौबीस आ गया बीच वाला नंबर, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? इस तरीके से आप देख सकते हैं। ठीक है, ये आपके पैटर्न बार बार रिपीट भी होते हैं। मैं खुद इन पैटर्न को करा चुका हूँ, तो जब भी मैं इस पैटर्न पे आता है तो अगर इतनी बार मैंने इतने क्वेश्चन करा दिए तो ये पैटर्न ध्यान में आ जाता है कि ये पैटर्न भी आप देख भी सकते हो, इलेवन और सेवन को मल्टीप्लाई करके इस तरीके से आप सोच भी सकते हो। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आपके पूछे गए थे लेटेस्ट वो मैंने करा दिए, बाकी आप अपनी प्रैक्टिस करते जाएँ। ठीक है, क्वेश्चन मैंने जो भी लगभग लेटेस्ट पूछे गए थे इस टॉपिक से, मैंने आपको सी जी एल में पूछे गए, सी जी एल दो हज़ार बीस इक्कीस में जो एग्ज़ाम हुआ था उसके कराए हैं, सी एच एस एल के मैंने कराए हुए हैं, एम टी एस के कराए हुए हैं, स्टेनोग्राफर के कराए हुए हैं, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के कराए हुए हैं, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन कराए हैं। तो आप उन क्वेश्चनों को करें, खुद से करें, प्रैक्टिस करें, तो आपको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस ज़रूर आएगा। तो यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। बाकी अपना सपोर्ट ज़रूर बनाएं, शेयर करें वीडियो को, लाइक करें। ठीक है, यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.